नमस्कार दोस्तों, मैं विकास गौड़, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज दोस्तों धान के खरपतवार के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि हमने ये देखा है कि अगर हमारे खेत में अलग अलग तरह के खरपतवार होते हैं, लेकिन किसान उसके लिए एक ही दवाई का यूज करते हैं, जिससे उसके उनके खेत में खरपतवार कंट्रोल नहीं होते हैं। आज हम इसमें डिटेल में बात करेंगे, तो आइए सबसे पहले दोस्तों हम जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमारे खेत में अगर 20 से 22 दिन का धान है तो उसमें खरपतवार आना स्वाभाविक है, लेकिन जो धान में रोपाई के टाइम दवाई नहीं लगाते हैं तो उनके में ज़्यादा संख्या में खरपतवार आते हैं, तो वो बाद में उसको कंट्रोल भी अच्छी तरह कर सकते हैं। इस समय जो हाथ में देख रही हो ये दो से चार पत्ती का खरपतवार हो चुका है और ये ज़्यादातर आप जानते हो इसको समा बोलते हैं। तो समा के लिए दोस्तों हम अक्सर nomineegold या टाटा की तारक या बिस्पारीबैक सोडियम दवाई का यूज करते हैं, जो कि इसको आसानी से कंट्रोल कर लेता है समा को। लेकिन दोस्तों बात आती है कि इस खरपतवार को या ऐसे खरपतवारों को तो हम कंट्रोल कर लेते हैं, लेकिन एक आप इस समय जो देख रही हो ये मौता घास है, इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। nomineegold या बिस्पारीबैक सोडियम जो साल्ट आता है उससे आप इसको कंट्रोल नहीं कर सकते हो। तो मौथा के लिए हमको कौन सा टेक्निकल लेना चाहिए जो कि दोनों दोनों खरपतवारों को आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है और काफ़ी कम प्राइस में आपको मिले। तो इसके बारे में दोस्तों मैं सारी जानकारी आज इस वीडियो में देने वाला हूं। और इसमें देखिए ज़बरदस्त मौथा घास भी है, लेकिन हमारे किसान अगर इसमें nomineegold का ही यूज करेंगे तो उनके लिए इसमें कुछ बेनिफिट होने वाला नहीं है। अब दोस्तों जैसे खरपतवार हमारे खेत में होते हैं तो उसमें फुटाव कम होता है, पौधा कमज़ोर रहता है, क्योंकि उसका जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है ना वो तुम्हारा खरपतवार उसको खींचता रहता है, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखी जाती है उत्पादन। अब दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले मौता घास के लिए कौन सा टेक्निकल अच्छा है जो कि अच्छा काम करता है और कितना इसका प्राइस है और कितनी डोज लेनी है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें मौता घास के लिए एक दवाई लेनी है जिसका नाम है पीआई की पी मिक्स नाम से आती है बाजार में, जो कि आप अच्छी तरह जानते हो। इसमें टेक्निकल होता है मेटसल्फुरॉन मिथाइल दस परसेंट और दूसरा टेक्निकल होता है क्लोरीम्यूरोन इथाइल दस परसेंट डब्ल्यू पी। तो ये आठ ग्राम का पैकेट है, ये मौता घास के लिए काफ़ी अच्छा कंट्रोल करता है। और इसका जो दोस्तों अगर प्राइस की बात करें कि ये कितने रुपए का पड़ता है हमें, ये एक एकड़ के लिए यानी पाँच बीघे के लिए लगभग ये आठ ग्राम का पैकेट एक सौ दस रुपये में आपको बाजार में मिल जाएगा। कुछ लोग इसको एक सौ बीस या तीस में भी देते हैं, लेकिन मुझे ये एक सौ दस रुपये में मिला है और मैं इसको लेके आया हूँ। तो ये पीआई कंपनी की पी मिक्स आती है जो कि अच्छा ये टेक्निकल है। तो ये मौता घास को ही केवल अच्छी तरह कंट्रोल कर पाता है और अगर इससे समा घास या और भी घास है उनको ये नहीं मारता है, लेकिन मौथा घास में कुछ ज़्यादा ही इसका अच्छा रिजल्ट देखा गया है। और दोस्तों अतुल का जो साइनो आता है बाजार में उसमें क्लोरम्यूरोन इथाइल पच्चीस परसेंट डब्ल्यू पी होता है, उसका भी आप यूज कर सकते हो। और दोस्तों टाटा की ये तारक है, ये nomineegold या टाटा की तारक नाम से बाजार में काफ़ी ज़्यादा बिकती है। इसमें टेक्निकल होता है बिस्पारीबैक सोडियम दस परसेंट।
और ये दोस्तों आपकी समाज ऐसी घास के लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसका और काफ़ी अच्छा काम करती है। और ये इसका प्राइस है दोस्तों लगभग साढ़े छः सौ रुपये ये मिली है मुझे पाँच सौ एम एल की सीसी। और आपको ये दोस्तों सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से यूज करना है। ये पच्चीस बीघे के लिए है आधी किलो, यानी पाँच सौ एम एल। तो दोस्तों दोनों का आपको अलग अलग घोल बना लेना है और बाद में जब आप पानी भर दोगे टंकी में तो आपको एक साथ एक एक ढक्कन इसमें से डाल देना है। और दोस्तों इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि घोल को अलग अलग बनाना है। और दोस्तों धान में सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊं दवाई के टाइम पे कि अगर आपको लग रहा है कि दो चार घंटे में बारिश पड़ने वाली है तो आप इसमें चिपकू या सिलिकॉन बेस कोई अगर ले सकते हो चिपकाने वाला तो उसको आप ज़रूर लीजिए। बाज़ार में अब ये काफ़ी पॉपुलर हो चुके हैं, ये काफ़ी आपको मिलते हैं और इससे दवाई का जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी फास्ट हो जाता है, क्योंकि वो जो काम दवाई आपकी धीमे धीमे आठ घंटे में करेगी तो उसके ज़रिए से दवाई आपकी छः घंटे में ही काम करना शुरू कर देती है। तो आपको उसका भी चिपकू का भी ज़रूर ध्यान रख के अगर मौसम को ध्यान में रखते हुए उसका यूज करना है। अगर मौसम साफ है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आपको ये विशेष ध्यान रखने हैं जो मैंने आपको बताई है, आपकी घास अच्छी तरह कंट्रोल हो जाएगी।
और दोस्तों इसकी आगे की वीडियो में ज़रूर डालूंगा कि इसका रिजल्ट कैसा आया है और कितने दिन बाद मेरे खेत में रिजल्ट आया था और मैंने इसके बाद इसमें क्या किया है, ये सारी जानकारी देता रहूँगा।
और एक बात मैं आपको बताऊं, अगर आपके धान में अगर खरपतवार ज़्यादा हैं तो आपको जितनी जल्दी हो सके दवाई का यूज करिए, क्योंकि अगर आप खाद दोगे तो क्या होगा दोस्तों कि उसके जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो आप दोगे ऊपर से या नीचे ज़मीन से, वो खरपतवार ले लेंगे और उससे उनमें ज़्यादा फुटाव होगा आपकी धान की अपेक्षा। आपके धान में किल्ले कम निकलेंगे लेकिन खरपतवारों में ज़्यादा निकलेंगे। तो इसका, इस बात को ध्यान में रखते हुए जितनी जल्दी हो सके फसल पे चढ़ के रहिए। ये बोलते हैं ना टाइम टू टाइम फसल पर रहिए, आपकी फसल कभी भी धोखा नहीं दे सकती आपको। अगर आप लापरवाही करोगे या उसको लेट करोगे तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान आपको ही झेलना पड़ेगा।
और दोस्तों आपके खेत में घास अगर मरने लगे तो उसके दो दिन बाद आपको पानी दे देना है, पानी पूरा भर देना है। पानी भरने के बाद दोस्तों घास अच्छी तरह बैठ जाएगी या मर जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आप इसमें खाद या जो कुछ लगाना चाह रहे हो वो लगा सकते हो। आपके खेत में किल्ले अच्छे निकलेंगे और फुटाव भी अधिक होगा, क्योंकि आपके खेत में केवल आपका धान ही होगा आपका खाद लेने के लिए। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी हमें फॉलो करें या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, मैं विकास गौड़, थैंक यू.